दोस्तो बिग बॉस सीजन 16 के गर में यदि आप मंडली के फैंस हैं तो कहीं न कहीं ये ख़बर आपको काफी निरास कर सकती है क्योंकि दोस्तो इतने लंबे सफर के बाद आखिरकार मंडली पूरी तरीके से बिख़ड चुकी है जिए दोस्तो आपने बिलकुल सही सुना मंडली के कुल 4 सदसिय यानि की सिव ठाकरे निम्रित कौर, MC Stain और सुंबल तोकिर खान थे जिसके बाद अब कहीं न कहीं मंडली के ओल 3 सदसियों के रह गई है जिए दोस्तो आपने बिलकुल सही सुना इस अफ़ते गर से बेगर होने के लिए मंडली के 3 सदसिये, MC Stain, सुंबल तोकिर खान और सिव ठाकरे नॉमिनेटेट थे और जैसा की प्रोमो में सिव ठाकरे को एविक्ट किया गया है हालांकि आपको बता दे कि ऐसा बिलकुल भी नहीं है, सिव ठाकरे कहीं भी नहीं गया है जबकि हाकिकत यह है कि सुंबल तोकिर खान गर से बेगर हो चुकी है और दोस्तों सबसे बड़ी हैराने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा वोटिंग है वो सिव ठाकरे को मिले है जियां दोस्तों नमबर वन पर सिव ठाकरे है जबकि दूसरे नमबर पर एम सिस्टेन और सबसे कम वोट मिले है यहां पर सुंबुल तोकिर खान को जिसके चलते सुंबुल तोकिर खान को करन जोहर ने गर से बेगर कर दिया है जियां दोस्तों सूत्रों के अनुसार सुंबुल तोकिर खान गर से बेगर भी हो चुकी है हालांकि जैसा प्रोमो में दिखाया गया है वो सिर्फ सेउ के साथ में किया गया एक प्रैंक है यानि कि मजा किया गया है और दोस्तों सुंबूल के जाने के बाद मंदली के सदस्य काफे ज़्यादा गमगी नजराएंगे फिलाल आपका इस मुद्दे पर क्या है कहना अपनी राइ कोमेंट में जरूर बताएं यह दिया आप भी सुंबूल के फैंसे दे वीडियो का लाइक करना ना भूल है